हम कवर कर रहे हैं उड़ान झारखंड objective, जो कि 9000 प्रश्नों का महासागर है। 12 दिनों को हमने कवर कर लिया, आज तेरहवां दिन है, लगभग 30 दिनों में पूरी बुक को कवर कर लिया जाएगा। आज हम झारखंड इकोनॉमिक सर्वे और बजट से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को यहां पर देख लेंगे। आप इसे देखेंगे, इसके बाद आपको इकोनॉमिक सर्वे और बजट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल परीक्षा हॉल्ट 247 में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में परीक्षा हॉल्ट 247 को शेयर कीजिएगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप JSSC CGL की तैयारी में लगे हुए हैं और इस बार मन आपने बना लिया है कि किसी भी तरीके से अपना एक सीट पक्का करना है, तो पेपर टू में खोरठा के लिए, किसके लिए? पेपर टू में खोरठा के लिए और पेपर थ्री जो कि कॉमन है सबके लिए, उसके लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एक राइट स्ट्रेटेजी के तहत यहां पर काम कराई जा रही है और जो भी बच्चे इससे जुड़े हैं वो बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और मैं गारंटी ले सकता हूं कि जो इसको अच्छे से काम कर रहा है उसका सिलेक्शन यहां से 100% निश्चित है। तो पेपर टू और पेपर थ्री के लिए काम कराया जा रहा है, पेपर टू में खोरठा और पेपर थ्री के लिए जो कॉमन है सबके लिए। इसके क्या फीचर्स हैं आप यहां से देख सकते हैं। और जो गुरु दक्षिणा के तौर पर बहुत कम राशि ली जा रही है, जल्दी से कीजिए। आपको क्या करना है, केवल इस नंबर पर मैसेज करना है और उसके बाद आपको वहां से जानकारी मिल जाएगी। 10 के बाद यानी कि कल के बाद इसमें कोई एंट्री नहीं होगा और उसके बाद यहां पर आप अगर एंट्री लेना चाहेंगे तो फिर उसका कंडीशंस बदल जाएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। यहाँ पर हम क्वेश्चन को, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन को यहाँ लिए हैं, इसीलिए बिना देर किए क्या करेंगे, जल्दी जल्दी इसको कराते जाएंगे। केवल आपको सुनना है, सुनने से ही सारा कुछ हो जाएगा। चलिए, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21, देखिए 2021-22 वाला भी आर्थिक सर्वेक्षण आ चुका है, इकोनॉमिक सर्वे आ चुका है, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के भी हमें फैक्ट करके जाने हैं, ठीक है। उससे क्या होगा कि अगर क्वेश्चन इधर से भी पूछता है तो हमसे नहीं छूटेगा। तो यह है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में कुल कितने अध्याय हैं, कुल कितने चैप्टर्स हैं। तो याद रखिएगा झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 में 17 चैप्टर है। हम बात कर रहे हैं 20-21 इकोनॉमिक सर्वे की। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में झारखंड राज्य का आर्थिक समृद्धि दर अनुमानित है। कितना अनुमानित है झारखंड वित्तीय वर्ष 2000, देखिए फाइनेंशियल ईयर क्या होता है आप लोग ये जानते होंगे, और इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है कि हम लोगों को, देखिए जैसा कि आप जानते हैं आर्थिक सर्वेक्षण जो होता है इकोनॉमिक सर्वे बजट के ठीक एक दिन पहले पेश किया जाता है। अब बजट के एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण को जो पेश किया जाता है इसमें यह बताया जाता है, देखिए बजट में बताया जाता है कि हम आने वाले साल में, आने वाले फाइनेंशियल ईयर में क्या-क्या करने जा रहे हैं, कौन-कौन सी योजनाएं लगाने वाले हैं, इसमें क्या खर्च आएंगी, इसमें किस प्रकार से हम इंप्लीमेंटेशन करेंगे, ये सब बताया जाता है बजट में। और आर्थिक सर्वेक्षण में यह बताया जाता है कि पिछले बजट में हमने क्या किया, उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए हमने क्या किया, उसका प्रोग्रेस रिपोर्ट बताया जाता है। कुल आसान भाषा में अगर इसको कहें तो आर्थिक सर्वेक्षण एक ऐसा रिपोर्ट होता है जिसके जरिए देश की या फिर राज्य का इकोनॉमिक स्टेटस कैसा है, आर्थिक स्थिति कैसी है, ये रिपोर्ट पेश किया जाता है, लेखा जोखा पेश किया जाता है आर्थिक सर्वेक्षण के आधार पर। तो ये कुल मिलाकर के आप इसे समझ सकते हैं। अब यहां पर यह कहा जा रहा है कि बताइए 2019-20 में जो झारखंड राज्य का आर्थिक संवृद्धि, समृद्धि दर कितना अनुमानित है, तो ये आप बता सकते हैं कि ये था आपका 2020-21 आर्थिक सर्वेक्षण में 2019-20 का झारखंड राज्य का आर्थिक समृद्धि दर जो था ये आपका कितना था, 6.7%। कितना था, 6.7%। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में झारखंड राज्य में कृषि, वन तथा मत्स्यन क्षेत्र की समृद्धि दर कितनी अनुमानित है, तो ये याद रखिएगा 2.5%। झारखंड राज्य में कृषि, वन, मत्स्यन, ये तो आप समझते ही होंगे कृषि क्या है, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और जो आपका फिशरी, फिशरी है उस क्षेत्र में जो समृद्धि दर, जो ग्रोथ रेट है वो कितना अनुमानित है, तो 2.5% है। ठीक है, आगे देखिए, मतलब कि यहां पर कहा जा रहा है झारखंड राज्य में वित्तीय वर्ष 2019-20 में फसलों के उत्पादन में कितनी वृद्धि दर्ज करी गई, कि हमने पिछले साल ये बजट लाया था, उसके लिए ये ये काम किया और अभी हम आपको उसका ब्यौरा दे रहे हैं किसमें, 2020-21 में। तो 2020-21 में किस साल का ब्यौरा दिया जाएगा, 19-20 का। किसका दिया जाएगा, 19। तो फसलों के उत्पादन में कितनी वृद्धि दर्ज करी गई 2019-20 के फाइनेंशियल ईयर में, तो ये कौन बताएगा भाई, पिछले साल का लेखा जोखा कौन बताता है, तो ये बताता है आपका आर्थिक सर्वेक्षण। तो ये कौन बताएगा, 2020-21 वाला। अच्छा, कितना वृद्धि दर्ज किया गया, तो ये आपका नेगेटिव में रहा है। कितना नेगेटिव में रहा है, माइनस जीरो पॉइंट दो प्रतिशत, माइनस जीरो पॉइंट दो प्रतिशत। अब देखिए क्या कहा जा रहा है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण यानी कि इकोनॉमिक सर्वे 2021-20-21 में वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में राज्य में जो फिशरीज एरिया है, जो फिशरीज सेक्टर है, उसकी समृद्धि दर, उसका ग्रोथ रेट कितना अनुमानित है, ये कितना बताया गया, तो आप बताइएगा फिशरीज सेक्टर में 12.4% का दर अनुमानित है। देखिए झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण जो इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में राज्य में खनन व उत्खनन क्षेत्र, जो माइनिंग क्षेत्र है, इसमें कितना ग्रोथ रेट अनुमानित है, तो माइनिंग क्षेत्र में जो ग्रोथ रेट अनुमानित है वो 1.8%। आपको मैं फिर से बता दूं कि ये है झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 से रिलेटेड डाटा, आपको यहां से ये भी ध्यान रखना है। आगे देखिए 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में राज्य के प्राथमिक क्षेत्र की समृद्धि, प्राथमिक क्षेत्र क्या होता है भाई, प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है और टर्शियरी सेक्टर क्या होता है। प्राइमरी सेक्टर यानी कि धरती से जुड़ा हुआ, धरती पृथ्वी से जुड़ा हुआ अगर कोई भी प्रोडक्ट होता है तो वो आपके प्राथमिक क्षेत्र में आता है और आप जानते ही होंगे प्राथमिक क्षेत्र क्या होता है, प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है, टर्शियरी सेक्टर क्या होता है, फोर्थ सेक्टर क्या होता है, फिफ्थ सेक्टर क्या होता है। तो ये हमने आपको इकोनॉमिक्स के लेक्चर में कराया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। तो प्राथमिक क्षेत्र की समृद्धि दर, ग्रोथ रेट कितना अनुमानित है 2019-20 के लिए, तो ये आपका है 2.2%, 2.2%। आगे देखिए कि विनिर्माण क्षेत्र की समृद्धि दर कितना, विनिर्माण यानी कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह होता है, जो आपका कंस्ट्रक्शन क्षेत्र में समृद्धि दर ग्रोथ रेट कितना अनुमानित है, तो ये आप कह सकते हैं 5.8 प्रतिशत। अभी जितने भी क्वेश्चंस होंगे उतने आपको अंडरस्टूड करना है 2020-21 का इकोनॉमिक सर्वे और फाइनेंशियल ईयर 2019-20 वाला बजट का लेखा जोखा। चलिए अब देखिए क्या कहा जा रहा है कि देखिए सेकेंडरी सेक्टर में कितना ग्रोथ रेट हमने अभी देखा, प्राइमरी सेक्टर में 2.2 परसेंट का ग्रोथ रेट हमने देखा है, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर में 4.9 प्रतिशत, फोर पॉइंट नाइन प्रतिशत। तो देखिए प्राइमरी सेक्टर में क्या होता है, धरती से रिलेटेड, सेकेंडरी सेक्टर में होता है इंडस्ट्री से रिलेटेड, कल कारखाने से रिलेटेड, और टर्शियरी सेक्टर में आपका सेवा क्षेत्र आता है, सर्विसेज जो दिया जाता है वो आता है। तो चलिए जो सेकेंडरी सेक्टर है उसमें कितनी समृद्धि यानी कि ग्रोथ रेट अनुमानित है, तो 4.9 प्रतिशत, फोर पॉइंट नाइन प्रतिशत। अच्छा, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण ये तो है ही। अच्छा, उद्योग क्षेत्र की समृद्धि दर कितनी अनुमानित है, उद्योग क्षेत्र की समृद्धि दर अनुमानित कितनी है, तो ये आपका है फोर पॉइंट नाइन प्रतिशत। तो देखिए द्वितीय क्षेत्र और उद्योग क्षेत्र ये आपका 4.9 प्रतिशत ही हमने बताया था अभी आपको। चलिए कहा जा रहा है राज्य में सम, सर्वाधिक समृद्धि दर किस क्षेत्र में अनुमानित है। अच्छा, राज्य में ये देखिए कौन से वित्तीय वित्तीय वर्ष के लिए, 2019-20 के लिए इकोनॉमिक सर्वे किसमें लेखा जोखा दिया जा रहा है, तो 2020-21 वाला। अच्छा, कौन से क्षेत्र में, कौन से क्षेत्र या फिर उप क्षेत्र में जो सबसे सर्वाधिक ग्रोथ रेट अनुमानित है, तो ये आपको ये है आपका वायु परिवहन वाला क्षेत्र, जो एविएशन होता है उस वाले क्षेत्र में, ठीक है, वायु परिवहन वाला क्षेत्र। अच्छा, यहां पर क्या है कि राज्य में वायु परिवहन के क्षेत्र में कितना ग्रोथ रेट अनुमानित है, तो वायु परिवहन के क्षेत्र में 31.7 प्रतिशत है और सबसे ज्यादा सर्वाधिक समृद्धि दर, सर्वाधिक ग्रोथ रेट इसी में अनुमानित है, ठीक है। आगे देखिए क्या कहा जा रहा है कि राज्य में किस क्षेत्र में नकारात्मक समृद्धि दर का अनुमान रहा है। नकारात्मक यानी कि नेगेटिव, वृद्धि हुआ नहीं बल्कि घट गया, तो ये कौन से क्षेत्र में, तो फसल उत्पादन और भंडारण। अभी हमने देखा था ऊपर माइनस जीरो दो प्रतिशत, तो ये वाला फसल उत्पादन के लिए था। तो क्या है, फसल उत्पादन और भंडारण स्टोरेज वाले क्षेत्र में यहां पर नकारात्मक नेगेटिव में चले गए हैं, ठीक है, नेगेटिव इंक्रीमेंट हुआ है। अच्छा, झारखंड राज्य की आर्थिक समृद्धि दर ऋणात्मक रही है। अच्छा, इनमें से किस वर्ष कहा जा रहा है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार किस वर्ष झारखंड राज्य की आर्थिक समृद्धि दर ऋणात्मक रही है, तो ये रहा है आपका कौन सा 2015-16 वाले आ, क्या बोलते हैं आर्थिक वर्ष में, ठीक है, 2015-16 में आपका आर्थिक समृद्धि दर जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो ऋणात्मक रहा था 15-16 में। अच्छा, 2019-20 में राज्य में प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है, कितना कैलकुलेटेड है, ठीक है, तो ये आप बताएंगे कि प्रति व्यक्ति आय जो अनुमानित है वो आपका उनहत्तर उन्यासी हजार आठ सौ तिहत्तर, seventy nine thousand eight hundred seventy three, उन्यासी हजार आठ सौ तिहत्तर याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं कि जो आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में वित्तीय वर्ष 2020-21 में ये 19-20 हो जाएगा। इसमें प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि का कितना अनुमान है? देखिए अभी 2020-21 कहा जा रहा है कि 2020-21 के अनुसार 2019-20 में राज्य का प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित था, तो ये है आपका उन्यासी हजार आठ सौ तिहत्तर। अच्छा, आने वाला जो फाइनेंशियल ईयर होगा इसमें अनुमानित है कि इतना वृद्धि हो सकता है, तो ये आपका कितना, तो माइनस सिक्स पॉइंट नाइन प्रतिशत मतलब निगेटिव में जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं कि कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार आगामी महीनों में झारखंड राज्य में अर्थव्यवस्था की स्थिति में सुधार का अनुमान है। अच्छा, ये पूछा जा रहा है कि आगामी महीनों में झारखंड राज्य में अर्थव्यवस्था की स्थिति में सुधार का अनुमान कैसा है, तो ये आपको पूछा जा रहा है, तो ये आपका वी आकार में होगा। कैसा? वी आकार में होगा। अच्छा, ये वी आकार क्या है? देखिए, तो कहीं की भी जो अर्थव्यवस्था या फिर इकोनॉमी होती है, तो इकोनॉमी क्या होता है, एक टाइम मतलब इकोनॉमी ऐसा तो नहीं कि हर समय एक जैसा ही हो, यहाँ पर रिसेशन भी आ सकता है, यहाँ इन्फ्लेशन भी आ सकता है, महंगाई भी हो सकती है, जीडीपी में आप गिरावट भी देख सकते हैं। ठीक है, समय के साथ आप देखेंगे कि जीडीपी गिर रही है और फिर देखेंगे कि जीडीपी हमारी उछल करके आ, मतलब ऊपर आ गई। ठीक है, हमारा इकोनॉमी बहुत रिसेशन के साथ क्या हो रहा था, नीचे जा रहा था, नेगेटिव में जा रहा था, और अचानक से हम अपनी इकोनॉमी पर क्या करेंगे, काम करेंगे, हम अपने व्यापार को बढ़ाएंगे, हम अपने लोगों पर काम करेंगे, एम्प्लॉयमेंट देंगे, और इस प्रकार से हम क्या करेंगे, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देंगे, प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। ठीक है, अपना इंपोर्ट एक्सपोर्ट इन सब पर काम करके क्या कर सकते हैं, अपने इकोनॉमी को रिकवर कर सकते हैं। अब ये जो इकोनॉमी का रिकवरी होता है ना, इसके अलग-अलग स्टेजेज होते हैं, और इसमें क्या होता है, ए शेप्ड होता है, ए शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी होता है, यू शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी होता है, वी शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी होता है, एल शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी होता है। तो यहां पर यही पूछा जा रहा है कि बताइए झारखंड इकोनॉमिक सर्वे जो 2020-21 वाला है, इसमें आ, क्या बताया गया, आने वाले महीनों में झारखंड राज्य में अर्थव्यवस्था की स्थिति में सुधार का किस प्रकार का अनुमान है। तो यहां कहा गया वी आकार का सुधार का अनुमान है, जो कि एक अच्छा सिंबल होता है किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए। अगर, अगर किसी भी अर्थव्यवस्था में वी आकार का इकोनॉमिक रिकवरी का अनुमान है तो एक अच्छा अनुमान होता है। देखिए क्या होता है, एक एक्सिस ले लिया आपने, ठीक है, इस एक्सिस पर, ठीक है, एक्स एक्सिस पर आपने टाइम लिया और इस एक्सिस पर आपने क्या लिया, जीडीपी ले लिया। क्या लिया, जीडीपी ले लिया। अब क्या होगा, ये जीडीपी जो है एक लाइन पर चल रहा है और अचानक से यहां रिसेशन आ गया, नीचे निगेटिव में जाते जा रहे हैं और निगेटिव में जाकर के फिर से अगर बाउंस बैक वहां से करते हैं, क्या होता है, ये एक आपका थ्रेशोल्ड लाइन है, यहां से बाउंस बैक किया और जीडीपी जो है फिर से बाउंस बैक करके अपने प्रेजेंट स्टेटस में आ गई। तो ये जो इस प्रकार का रिकवरी है इसे कहा जाता है वी शेप्ड रिकवरी। यहां पर क्या हुआ कि बाउंस बैक करने में ज्यादा टाइम भी नहीं लिया गया, ठीक है, नेगेटिव में तो आया, नो डाउट नेगेटिव में आया, रिसेशन हुआ, महंगाई हुई, एम्प्लॉयमेंट घटा, जीडीपी घटा, ठीक है, जीडीपी घटा, लेकिन इसमें क्या हुआ, हम क्या किए, बाउंस बैक करके फिर से अपने आप को अच्छी स्थिति में लेकर के आए और यहां से अगर और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, और आगे बढ़ जाएंगे, फिर क्या होगा, नीचे आता है, तो ये एक जेड शेप्ड इकोनॉमिक रिकवरी कहलाता है। अगर ये वाला जो शेप है, ठीक है, ये ऐसे आया, फिर रिकवर फिर रिकवर किए लेकिन नहीं कर पाए, फिर से नीचे आकर के फिर इस तरह। तो ये क्या हुआ, बहुत टाइम हमने ले लिया रिकवर करने में खुद को। तो ये डब्ल्यू शेप्ड बहुत खराब इकोनॉमिक रिकवरी है, ठीक है। अगर यू शेप्ड की बात करें तो यू शेप्ड और बहुत खराब है, ठीक है। यू शेप्ड इसमें क्या हुआ, धीरे धीरे आए, धीरे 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 क्या हो रहा है, रिकवर कर रहे हैं। तो ये हम इसमें इकोनॉमिक अपने जीडीपी रिकवर करने में थोड़ा टाइम ले लेते हैं और थोड़ा मेरा स्थिति खराब हो जाता है। अगर एल शेप्ड की बात करें तो वो और बेकार है, क्योंकि हम नीचे गए और फिर वहां से रिकवर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। नीचे गए, एक जो जीडीपी का मेरा है वहां से नीचे गए और टाइम के साथ हम उसे रिकवर नहीं कर पा रहे, तो एल शेप्ड होता है। तो अभी हमने बताया कि वी शेप्ड में अभी हम लोग का इकोनॉमिक रिकवरी होने वाला है। आगे देखते हैं कि कहा जा रहा है कि ये जो आपका झारखंड झारखंड 2020-21 का जो इकोनॉमिक सर्वे है, इसमें झारखंड का सकल राज्य घरेलू उत्पाद, सकल राज्य घरेलू उत्पाद जो जीएसडीपी होता है, GSDP gross state development product के कुल सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है, तो ये आपको बताना होगा। ये आपका 1.6 प्रतिशत। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड का जीएसडीपी उत्पाद भारत के कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत है, तो ये आपका 1.6 प्रतिशत है। याद रखिएगा, भारत के कुल जीडीपी का 1.6 प्रतिशत है। आगे देखिए, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार प्रति व्यक्ति आय की दृष्टि से झारखंड राज्य के का देश के 29 राज्यों में कितनावां स्थान है। ये इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 की बात हो रही है, तो ये स्थान आपका कितनावां था, 26वां स्थान था। बहुत मतलब नीचे से हम लोग टॉप किए हैं, ठीक है। आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में प्रति व्यक्ति आय चालू मूल्य पर, ठीक है, उसमें वृद्धि का कितना अनुमान है भाई, तो ये आपका कितना है, माइनस थ्री पॉइंट दो प्रतिशत, यानी कि निगेटिव में रहने वाले हैं। तो कोरोना के कारण सब कुछ निगेटिव में ही जा रहा है। चलिए आगे देखिए, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार नीचे दिए गए कौन से कथन सत्य हैं, ठीक है। तो यहां पर देखिए, झारखंड के शहरी क्षेत्र की मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति क्या होता है, इन्फ्लेशन होता है, महंगाई होता है। तो वही कह रहा है झारखंड के शहरी क्षेत्र की मुद्रास्फीति दर ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में अधिक रही है। तो ये इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 में कहा गया है कि झारखंड के शहरी क्षेत्र में जो महंगाई दर है वो ग्रामीण क्षेत्र से अधिक रही है, तो ये यही सही है। आगे देख लेते हैं क्या कह रहा है। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार 2005 से 2005-6 से लेकर 2015-16 के बीच झारखंड राज्य में बहुआयामी निर्धनता के प्रतिशत में, बहुआयामी निर्धनता के जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी होता है उसके प्रतिशतता में, उसके प्रतिशत में क्या हुआ है, यहां पर वही पूछा जा रहा है। तो देखिए कमी दर्ज किया गया है, क्या कमी दर्ज किया गया है 2005-6 के इकोनॉमिक फाइनेंशियल ईयर से 2015-16 के फाइनेंशियल ईयर तक झारखंड राज्य में मल्टी डायमेंशनल जो निर्धनता पॉवर्टी के प्रतिशत में कमी दर्ज की गई है। क्या कमी दर्ज किया गया है। आगे देखिए, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में कुल बजटीय व्यय का कितना प्रतिशत व्यय योजना व्यय के रूप में होने का अनुमान है, तो ये आपका कितना है, तिरपन प्रतिशत, फिफ्टी थ्री परसेंट। आगे देखते हैं, 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2015-16 में राज्य का राजकोषीय घाटा, जो क्या बोलते हैं इसको फिक्सल डेफिसिट बोलते हैं, राजकीय राजकोषीय घाटा अनुमानित सीमा से अधिक, अनुमानित सीमा से अधिक 5.5% रहा है। और इसका प्रमुख कारण क्या है? देखिए हमने आपको बजट बहुत डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे एक क्लास आपका लिया था, आप देख सकते हैं, नहीं तो जब इकोनॉमिक आपको करवाएंगे इकोनॉमी तो वहां पर आपको ये सब बता देंगे कि फिक्सल डेफिसिट क्या होता है, रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, ठीक है, या फिर हम जो कैपिटल एक्सपेंडिचर ये सब जो है आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, तो ये सब क्या होता है इसको आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर यह है कि झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2015-16 में राज्य का राजकोषीय घाटा जो है ये अनुमानित सीमा, एक जो सीमा था उससे अधिक रहा, राजकोषीय घाटा कम होना चाहिए, तो ये अधिक रहा। और इसका प्रमुख कारण क्या बताया गया है, तो यहाँ पर इसका प्रमुख कारण यह है कि उदय योजना के तहत, यहाँ पर उदय योजना के तहत लोन ले लिया गया था भारी भरकम, और वो नेताओं के पॉकेट में चला गया था। ये भी आप लोग जानते ही हैं कि कितना लूट करके अंधेर नगरी चौपट राजा टके सिर जो है ना ये चल रहा है अभी झारखंड राज्य में, ठीक है, या फिर इससे पहले भी चलता आ रहा है, क्योंकि इतना संपन्न राज्य, सुखी संपन्न, इतना आर्थिक मतलब जो कहते हैं खनिज संपदा से प्रकृति ने यहाँ पर सब कुछ भर भर के दिया है, लेकिन यहाँ पर जो अंधेर नगरी चौपट राजा यहाँ चलाने में असमर्थ लोगों को दिया गया है हमेशा से यहाँ पर राज्य का कारभार, और वो क्या करते हैं, ज्यादा से ज्यादा लूटने के चक्कर में रहते हैं। और आप आए दिन सुनते होंगे कि कितना भर भर के लूटा जा रहा है। चलिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2019-20 में राज्य में प्रत्येक व्यक्ति के ऊपर कितना ऋण है। देखिए यहां पर हम लोग के ऊपर लोन भी है, ठीक है, हम लोग के ऊपर लोन भी है और कितना है, तो हर एक व्यक्ति के ऊपर पच्चीस हजार रुपये का लोन फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में ही है। अभी तो 2022-23 चल रहा है, तो देखिए कितना लोन बढ़ गया होगा, सोच के देखिए। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 15वें वित्त आयोग के द्वारा झारखंड राज्य के स्थानीय स्थानीय शहरी निकायों को केंद्र द्वारा कितनी राशि अनुदान के रूप में देने की सिफारिश की गई है, तो ये किया गया है तैंतीस सौ सड़सठ करोड़ रुपए। देखिए ये कितना किया गया है, तैंतीस सौ सड़सठ करोड़ रुपए। अर्थ इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 15वें वित्त आयोग के द्वारा झारखंड राज्य के स्थानीय शहरी शहरी निकायों को केंद्र के द्वारा तैंतीस सौ सड़सठ रुपये अनुदान के रूप में देने की सिफारिश करी गई है, याद रखिएगा, और ये दे दिया जाएगा, फिर ये लूट लूट करके खाएंगे। चलिए आगे इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 15वें वित्त आयोग ने झारखंड राज्य में बैद्यनाथ धाम के विकास हेतु केंद्र से कितनी राशि विशेष अनुदान के रूप में देने की सिफारिश की है, तो ये आपका 1300 करोड़, और 1300 करोड़ में से बारह सौ निन्यानवे करोड़ ये लोग लूट लूट करके गबन कर लेंगे, ठीक है, और 1 करोड़ रुपया खर्चा करके दिखा दिया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, कहा जा रहा है कि झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य में प्रति 1 लाख जनसंख्या पर कितनी बैंक शाखाएं उपलब्ध हैं, तो ये आपका 9.16। देखिए यहां पर एवरेज की बात हो रही है, तो कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में प्रति 1 लाख जनसंख्या पर कितनी बैंक शाखाएं उपलब्ध हैं, तो नौ पॉइंट एक छह, नौ दशमलव एक छह।
इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य की कुल बैंक शाखाओं में निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी कितनी है? अगर लगभग की बात करें तो निजी क्षेत्र की जो हिस्सेदारी है वो आपका कितना है, तो ये है चौदह प्रतिशत। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य की कुल बैंक शाखाओं में निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी चौदह प्रतिशत है। कितना? चौदह प्रतिशत है। आगे देखते हैं, कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे थोड़ा तेजी में, थोड़ा तेजी में क्वेश्चन को करते हैं। अगर आपको तेज लगे तो यहां पर ऑप्शन होता है यूट्यूब पर, ठीक है, एक ऑप्शन दिया गया है जिसमें है आपका वन टाइम्स, ठीक है, 1.25 टाइम्स, ठीक है, ये स्पीड करने का है और ये है 0.75 टाइम्स। तो ये आप ऊपर नीचे करके देख सकते हैं अपने अनुसार, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा कंप्लेन करने लगते हैं कि स्पीड कम है, स्पीड ज़्यादा है, तो इस तरह से आप यहाँ पर यूट्यूब दिया दे करके रखा हुआ है। चलिए आगे देखते हैं, 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के कुल बैंक शाखाओं में अधिसूचित वाणिज्यिक बैंकों की, कमर्शियल बैंक की हिस्सेदारी कितनी है? तो ये है आपका अस्सी प्रतिशत। कितना है? अस्सी प्रतिशत है। चलिए आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार वित्तीय समावेशन सूचकांक 2017 में झारखंड के किस जिले का स्थान प्रथम रहा है? तो ये आप देख लीजिए रांची का। झारखंड के झार इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वित्तीय समावेशन सूचकांक 2017 में झारखंड के किस जिले का स्थान प्रथम रहा है? तो ये आपका रांची का रहा है। कहां का? रांची का। अब देखिए क्या कहा जाता है कि वित्तीय समावेशन सूचकांक 2017 में झारखंड के किस जिले का स्थान अंतिम पर रहा? तो अंतिम पर रहने वाला है गढ़वा। फर्स्ट प्रथम स्थान पर कौन था? रांची, और अंतिम स्थान पर गढ़वा। अब देखते हैं आगे, कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत खाता खोलने की दृष्टि से देश के राज्यों या फिर केंद्र शासित प्रदेशों में झारखंड का स्थान कौन, कौन सा रहा? झारखंड का स्थान रहा आपका चौथा, ठीक है, झारखंड का चौथा स्थान रहा। अगर कहें कि वित्तीय वर्ष इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत खाता खोलने की दृष्टि से देश के राज्यों या फिर केंद्र शासित प्रदेशों में झारखंड का स्थान चौथा रहा है। झारखंड सरकार के द्वारा राज्य में मनरेगा के तहत रोजगार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से इनमें से कौन सी योजना का शुभारंभ किया गया है? तो ये आपको याद रखना है, ये किया गया आपका बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना, वीर शहीद पोटा हो खेल विकास योजना। तो ये सभी की सभी योजनाएं जो झारखंड सरकार के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया, किस लिए? तो मनरेगा के तहत रोजगार उपलब्ध कराने के लिए। कौन कौन सी योजनाएं हैं भाई? तो ये आपका बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना, वीर शहीद पोटा हो खेल विकास योजना, तो ये सब है। आगे देख लेते हैं कि जो बिरसा सहित बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत, बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत लाभार्थी परिवार को, जो जिस परिवार को लाभ मिलेगा उसको पौधारोपण के तीन वर्षों के बाद लगभग कितना, पौधारोपण के तीन वर्षों के बाद लगभग पचास हजार रुपये मासिक आय का अनुमान व्यक्त किया गया है। बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत के तहत क्या होगा, लाभार्थी परिवार को पौधारोपण के तीन वर्षों के बाद लगभग पचास हजार रुपये का मासिक आय अनुमान व्यक्त किया गया है। बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत अगले पांच वर्षों में, अगले पांच वर्षों में क्या होगा भाई, तो ये पच्चीस करोड़, पच्चीस करोड़ मानव दिवस कार्य सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, आगे देख लेते हैं।
कहा जा रहा है कि नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना, अभी हमने देखा नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के तहत अगले चार से पांच वर्षों में, अगले चार से पांच वर्षों में 25 करोड़ मानव दिवस कार्य सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, याद रख लीजिएगा नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के तहत इनमें से किस क्षेत्र पर विशेष बल देने का लक्ष्य है, तो ये कौन से क्षेत्र है भाई, तो ये आपका आ, किस किस क्षेत्र पर, तो पलामू में। याद रखिएगा नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना के तहत पलामू वाले क्षेत्र पर विशेष बल देने का लक्ष्य है। वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना, वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना के तहत वर्तमान वित्तीय वर्ष में, वर्तमान वित्तीय वर्ष में एक करोड़, एक करोड़ मानव दिवस कार्य सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना के तहत वर्तमान वित्तीय वर्ष में एक करोड़ मानव दिवस कार्य सृजित करने का लक्ष्य रखा गया है। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार 3 फरवरी 2021 की स्थिति के अनुसार 3 फरवरी 2021 की स्थिति के अनुसार प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत झारखंड में निर्मित ग्रामीण सड़कों में देश में सड़कों देश में निर्मित कुल ग्रामीण सड़कों का कितना प्रतिशत है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा 3.96 प्रतिशत। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 3 फरवरी 2021 की स्थिति के अनुसार प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत झारखंड में निर्मित ग्रामीण सड़कों में देश में निर्मित कुल ग्रामीण सड़कों का कितना प्रतिशत है, तो देश में जितने भी ग्रामीण सड़क बने उनमें से झारखंड में कितना ग्रामीण सड़क बना है, तो ये ये कंट्रीब्यूशन करता है 3.96 परसेंट, लगभग 4 प्रतिशत ग्रामीण सड़क झारखंड में बना है। ठीक है, आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2016-17 से 2020 बाईस के बीच क्या बोलता है 2000 के बीच क्या हो रहा है, यहां पर किस जिले में ग्रामीण सड़कों का विकास सबसे अधिक हुआ है, तो किस जिले में ग्रामीण सड़कों का विकास सबसे अधिक हुआ है, ये आपका गुमला में हुआ है। ये कहां पर हुआ है, गुमला में हुआ है। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है, तो उड़ान योजना का उद्देश्य दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत, उड़ान योजना का जो उद्देश्य है दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत राज्य के आदिम जनजातियों का विकास करना। उड़ान उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है भाई, तो उड़ान योजना का उद्देश्य है दीनदयाल योजना के अंतर्गत, दीनदयाल योजना के अंतर्गत जो है तहत आदिम जनजातियों का विकास करना, आदिम जनजातियों का विकास करना है। आगे देख लेते हैं कि जो आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार राज्य के पाकुड़ जिले के किस प्रखंड में आदिम जनजाति की महिलाओं के द्वारा निर्मित थैलों का प्रयोग डाकिया योजना में किया जा रहा है, तो ये आपका है लिट्टीपाड़ा। याद रखिएगा इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार राज्य के पाकुड़ जिले के किस प्रखंड, लिट्टीपाड़ा प्रखंड में आदिम जनजाति की महिलाओं के द्वारा निर्मित बने थैलों का प्रयोग डाकिया योजना में किया जा रहा है। आगे देख लेते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2020-21, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में संचालित जोहार योजना, जोहार योजना का संचालन इनमें से किस वित्तीय संस्थान से के, के सहयोग से किया जा रहा है? तो ये विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक के सहयोग से किया जा रहा है। ठीक है, याद रखिएगा झारखंड इकोनॉमिक सर्वे जो आपका 2020-21 वाला है, झारखंड राज्य में जो एक योजना संचालित है, ठीक है, कौन सा? जोहार योजना, इसका संचालन किस वित्तीय संस्थान के सहयोग से करा जा रहा है? तो ये विश्व बैंक के सहयोग से जोहार, जोहार योजना का संचालन। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के कितने प्रखंड पेसा के अंतर्गत अधिसूचित हैं? तो ये पेसा के अंतर्गत जो अधिसूचित हैं झारखंड राज्य के कौन से? तो ये आपका है 131। कितने प्रखंड पेसा के अंतर्गत अधिसूचित हैं? 131 प्रखंड। ठीक है, आगे देख लेते हैं 2020-21 के अनुसार इनमें से किस ग्राम पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो किस, तो ये देख लीजिए यहाँ पर है आपका कपिलो गिरिडीह, गिरिडीह का कपिलो। याद रखिएगा झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार इनमें से किस ग्राम पंचायत को, किस ग्राम पंचायत को नानाजी, नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो गिरिडीह के कपिलो को, गिरिडीह के कपिलो को। आगे देख लेते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2020-21, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार किस ग्राम पंचायत को ग्राम पंचायत विकास योजना अवार्ड, ग्राम पंचायत विकास योजना अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? तो रामगढ़ का होने को, रामगढ़ का होने को। याद रखिएगा इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार रामगढ़ के होने को, होने का ग्राम पंचायत को ग्राम पंचायत विकास योजना अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। 2020-21 के अनुसार किस ग्राम पंचायत को नानाजी बाल मित्र ग्राम पंचायत अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया? तो नानाजी बाल मित्र ग्राम पंचायत अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया किसको? बोकारो को बिंडू बुंडू को। और अभी हमने देखा नानाजी देशमुख, हमने देखा क्या? नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव सम्मान जो है गिरिडीह के कपिलों को दिया गया। और नानाजी बाल मित्र ग्राम पंचायत अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया बोकारो के बुंडू को, बोकारो के बिंडू को। आगे देख लेते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार किस नगर निगम के अंतर्गत गठित सुशीला महिला समिति की सफलता की कहानी का प्रदर्शन डीडी नेशनल चैनल पर किया गया? तो ये किया गया आपके रांची नगर निगम के तहत। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार रांची नगर निगम के अंतर्गत गठित सुशीला महिला समिति की सफलता की कहानी का प्रदर्शन डीडी नेशनल चैनल पर किया गया रांची नगर निगम के तहत। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार किस संस्थान के सहयोग से राज्य में झारखंड नगरीय विकास योज परियोजना का संचालन किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है आपके विश्व बैंक के सहयोग से। अभी हमने देखा था जोहार योजना भी विश्व बैंक के सहयोग से संचालित है और यहां पर जो झारखंड नगरीय विकास परियोजना का संचालन विश्व बैंक के सहयोग से संचालित है, ठीक है, विश्व बैंक के। आगे देख लेते हैं कि जो यहाँ पर है आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा संचालित अमृत मिशन में, अमृत मिशन में झारखंड राज्य का कौन सा शहर आच्छादित नहीं है? तो झारखंड राज्य का कौन सा शहर अमृत मिशन में आच्छादित नहीं है? तो यह आपका गढ़वा है। कौन सा? गढ़वा, गढ़वा। चलिए आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के कितने शहरों को अमृत मिशन के तहत शामिल किया गया है? तो ये किया गया है झारखंड राज्य के कितने शहरों को शामिल किया गया है? सात शहरों को शामिल किया गया है, सात शहरों को शामिल किया गया है। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य की सस्य सघनता कितनी है? तो झारखंड राज्य की जो सस्य सघनता है वो कितनी है भाई? तो ये वो है आपका 126%। कल भी हमने इसके बारे में बात किया था, सस्य सघनता क्रॉपिंग इंटेंसिटी 126% इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के स्थान पर राज्य सरकार के द्वारा नीचे दिए गए कौन सी योजना की शुरुआत करी गई? तो ये करा गया आपका झारखंड राज्य फसल राहत योजना। झारखंड राज्य फसल राहत योजना किस केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के स्थान पर शुरुआत करी गई है? झारखंड राज्य फसल राहत योजना। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ प्रखंड कृषि ऋण माफी योजना की शुरुआत कितनी धनराशि से की गई है? तो ये कितनी धनराशि से करी गई है? एक हजार करोड़ रुपए के धनराशि से। एक हजार करोड़ रुपए के धनराशि से झारखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ झारखंड कृषि ऋण माफी योजना की शुरुआत करी गई। 2020-21 के अनुसार झारखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ कृषि ऋण माफी योजना के अंतर्गत मानक फसल ऋण की अधिकतम कितनी राशि माफ की जाएगी? तो ये करा जाएगा आपका अधिकतम पचास हजार रुपए की राशि माफ कर दी जाएगी। अच्छा, 2020-21 के अनुसार झारखंड में पीडीएस डीलर की सर्वाधिक संख्या किस जिले में है? तो याद रखिएगा 2020-21 के इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड में पीडीएस डीलर की सर्वाधिक संख्या जो है ये आपके रांची में है। पीडीएस यानी कि जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, जो आपका आ, क्या बोलते हैं पब्लिक एक तरह से सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो होता है राशन वगैरह, ठीक है, तो वो उसका सबसे ज्यादा संख्या कहाँ है? तो वो है आपका रांची में। कहाँ पर है? रांची में। अच्छा, झारखंड में उपलब्ध राशन कार्ड के रंग व उसके लाभार्थियों की सही पहचान करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहां पर हम देखते हैं गुलाबी कार्ड, ठीक है, गुलाबी कार्ड किसका पहचान है? तो यहां पर यह है कि अलग-अलग राशन कार्ड के कलर को देखते हुए और उसको उस राशन कार्ड के लाभ कौन-कौन उठा सकते हैं उसके लिए यहाँ कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, उसके हिसाब से हम देख सकते हैं कि गुलाबी कलर का राशन कार्ड किसे दिया जाता है। तो गुलाबी कलर का राशन कार्ड दिया जाता है पीएचएच को, ठीक है, पीएचएच के लिए गुलाबी कलर का राशन कार्ड। अब पीएचएच क्या होता है भाई? तो देखिए पीएचएच का होता है झारखंड में प्रायोरिटी प्रायोरिटी हाउस होल्ड, ठीक है, priority house hold ration card, इसको कहा जाता है priority house hold ration card. अब priority house hold ration card के तहत क्या होगा कि जो झारखंड सरकार है, ठीक है, झारखंड सरकार है, तो ऐसे व्यक्ति जिसका सालाना इनकम, जिसका सालाना इनकम है 1 लाख से कम, ठीक है, तो गरीब व्यक्ति को priority house hold ration card बना के दिया जाता है और उसका कलर झारखंड में गुलाबी होता है, कहीं कहीं लाल भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो गुलाबी कलर का राशन कार्ड किसे दिया जाता है? प्रायोरिटी हाउस होल्ड कैटेगरी में पीएचएच के लिए 1 लाख से कम सालाना आय होनी चाहिए और इसमें जो आपको जो भी सुविधाएं, अन्न, फसल कुछ भी मिल सकता है, ठीक है, तो वो ज्यादा दिया जाएगा आपको, प्रायोरिटी बेसिस पे दिया जाएगा प्रायोरिटी हाउस होल्ड वाले को। अच्छा, पीला राशन कार्ड किसे दिया जाता है? तो ए ए वाई, यानी कि ए ए वाई मतलब होता है अंत्योदय अन्न योजना। अंत्योदय अन्न योजना, इसका मतलब क्या है? सबसे अंतिम कैटेगरी में खड़े लोगों के लिए, सबसे कैटे, अ, कट, अ, अ, समाज में, समाज में सबसे अंतिम में, यानी कि जो सबसे लोअर कैटेगरी के लोग होंगे, सबसे गरीब लोग जो होंगे, उसके लिए कुछ, अ, पैरामीटर सेट किए जाते होंगे, है ना। तो इस योजना के तहत अंत्योदय अन्न योजना क्या होता है? अंत्योदय अन्न योजना। तो इस योजना के तहत ए ए वाई राशन कार्ड बना के दिया जाता है और उसका कलर होता है पीला। अच्छा, हरा राशन कार्ड किसे दिया जाता है? तो हरा राशन कार्ड उसे दिया जाता है जो पीएचएच यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड में नहीं आते हो तथा ए ए वाई यानी कि अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत वो अपनी कैटेगरी को फुलफिल नहीं करते हो, उसके रिक्वायरमेंट को, क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करते हो, तो उससे ऊपर वाले कैटेगरी को हरा राशन कार्ड दिया जाता है। अच्छा, सफेद राशन कार्ड किसे दिया जाता है? तो सफेद राशन कार्ड झारखंड में जिस व्यक्ति की सालाना आय 1 लाख से अधिक हो और वो राशन कार्ड बनाने जाएगा तो उसको सफेद राशन कार्ड दिया जाता है। तो यहां से आप समझ गए होंगे कि कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। अब आगे देखते हैं कि आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में संचालित विशेष खाद्य सुरक्षा योजना, विशेष खाद्य सुरक्षा योजना के संबंध में नीचे दिए गए कौन सा कथन असत्य है। अब इसके तहत क्या है कि इस योजना के तहत यानी कि विशेष खाद्य सुरक्षा योजना के तहत राज्य के 15 लाख लोगों को लाभ पहुंचाया जाएगा, सही बात है। अच्छा, इस योजना के तहत यह भी है कि इस योजना के तहत लाभार्थियों को एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से प्रति माह पाँच किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया जाएगा और इस योजना के लाभार्थियों को पीएचएच, अंत्योदय और पीवीटीजी में वर्गीकृत किया गया है। तो बिल्कुल सही है। आगे आगे देख लेते हैं 2020-21 के अनुसार इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से माध्यम से इनमें से किसका वितरण किया जाता है। अच्छा, वितरण किसका किया जाता है पीडीएस के माध्यम से? तो याद रखिएगा चावल, गेहूं, चीनी, नमक, केरोसिन तेल। चावल, गेहूं, चीनी और केरोसिन, नमक, तेल। तो ये केरोसिन तेल, ठीक है, तो इसका वितरण किया जाता है पीडीएस के माध्यम से। ठीक है, ठीक है, आ, आगे देख लेते हैं। कहा जा रहा है कि हाँ, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में संचालित दाल भात केंद्र के बारे में कौन सा मिलान सही है? तो यहां पर कहा जा रहा है कि बताइए जो, जो ये जो दाल भात केंद्र है इसमें कौन सा मिलान सही है। तो यहां देखते हैं कि विशेष दाल भात केंद्र, ठीक है, तो इसमें क्या है, 200 जरूरतमंद लोगों को प्रतिदिन निःशुल्क भोजन का वितरण करा जाएगा। विशिष्ट दाल भात केंद्र, इसके तहत कोविड 19 के दौरान खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए इसे चलाया गया था। विशिष्ट दाल भात केंद्र, विशेष दाल भात केंद्र और अतिरिक्त दाल भात केंद्र। तो अतिरिक्त दाल भात केंद्र के अंदर क्या होगा, पुलिस स्टेशन के स्तर पर निःशुल्क भोजन का वितरण। तो याद रखिएगा, विशेष दाल भात केंद्र 200 जरूरतमंद लोगों को प्रतिदिन डेली निःशुल्क भोजन, फ्री में भोजन कराया जाएगा। वहीं पर विशिष्ट दाल भात केंद्र के अंदर क्या था कि कोविड नाइन्टीन के दौरान सुरक्षा, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए संचालित किया गया। और अतिरिक्त दाल भात केंद्र पुलिस स्टेशन के स्तर पर निःशुल्क भोजन का वितरण। झारखंड राज्य में संचालित मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत किस दर पर निर्धन लोगों को एक समय का भोजन उपलब्ध कराया जाता है? तो याद रखेंगे इसका क्या हो जाएगा कि झारखंड राज्य में संचालित मुख्यमंत्री दाल भात योजना के तहत आ, किस दर पर निर्धन लोगों को एक समय का भोजन उपलब्ध कराया जाता है? तो ये पांच रुपये में, ठीक है, पांच रुपये में दाल भात खिलाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 2016 से 18 के लिए भारत में मातृत्व मृत्यु पर विषय बुलेटिन के अनुसार झारखंड में मातृत्व मृत्यु दर दर्ज किया गया है। कितना किया गया भाई? तो ये किया गया है आपका 71। याद रखिएगा, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 2016 से 18 के लिए भारत में मातृत्व मृत्यु पर विशेष बुलेटिन के अनुसार झारखंड में मातृत्व मृत्यु दर दर्ज किया गया है इकहत्तर। 2016 से 18 के लिए भारत में मातृत्व मृत्यु दर विशेष बुलेटिन के अनुसार मातृत्व मृत्यु के मामले में भारत के निम्न मातृत्व मृत्यु वाले राज्यों में झारखंड राज्य का कौन सा स्थान है? तो ये चौथा स्थान है, ठीक है। झारखंड के किस स्थान पर पूर्वी भारत का पहला एवं सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्लस्टर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है झारखंड के आदित्यपुर में। झारखंड के किस स्थान पर पूर्वी भारत का पहला एवं सबसे बड़ा इलेक्ट्रॉनिक विनिर्माण क्लस्टर का निर्माण कराया जा रहा है? तो ये आपका आदित्यपुर में। आगे देख लेते हैं कि झारखंड राज्य के किस स्थान पर एक प्लास्टिक पार्क के निर्माण की स्वीकृति केंद्र सरकार द्वारा दे दी गई है। झारखंड राज्य के किस स्थान पर एक प्लास्टिक पार्क के निर्माण की स्वीकृति केंद्र सरकार के द्वारा दे दी गई है? तो ये झारखंड के देवघर में प्लास्टिक पार्क के निर्माण की स्वीकृति केंद्र सरकार के द्वारा दे दी गई है। झारखंड राज्य में निर्मित की जाने वाली प्लास्टिक पार्क के निर्माण के लिए भारत सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई है? तो ये किया गया आपका केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के द्वारा, केंद्रीय रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के द्वारा।
झारखंड राज्य के निर्मित की जा रही प्लास्टिक पार्क का संचालन इनमें से किसके प्राधिकार में किया जाएगा, किसके अधिकार क्षेत्र में ये होगा भाई? तो ये होगा आपका जिडको। किसके क्षेत्र में? जिडको। अब इसका फुल फॉर्म क्या होता है जिडको का? J I I D C O, यानी कि झारखंड इंडस्ट्रियल, झारखंड इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। क्या हो जाएगा? Jharkhand industrial infrastructure development corporation JIDCO के प्राधिकार क्षेत्र में प्लास्टिक पार्क का निर्माण झारखंड में किया जा रहा है। और कहां पर? देवघर में। और इसके लिए अनुमति किसने दिया? तो ये दिया केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय के द्वारा। अच्छा, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार भारत में, भारत में इनमें से किसका एकमात्र उत्पादक राज्य झारखंड है? तो किसका है भाई? तो ये आपका है कोकिंग कोयला का, यूरेनियम का और पायराइट का। देखिए यूरेनियम के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, झारखंड का जादूगोड़ा, ठीक है, जमशेदपुर के पास है जादूगोड़ा। तो यहां पर यूरेनियम का एकमात्र भंडार है, तो यहां से देख लीजिएगा भारत में यूरेनियम का एकमात्र भंडार कौन सा है? तो ये आपका झारखंड है, ठीक है, कोकिंग कोयला का भी, कोकिंग कोल का भी और पायराइट का। तो याद रखिएगा एकमात्र राज्य का राज्य झारखंड। देखिए प्रकृति ने झारखंड को भर भर के संपदाएं दी हैं, प्राकृतिक संपदाएं दी हैं, खनिज दिया है, मिनरल्स दिया है, लेकिन जो इसके, आ, इसका जो दोहन हो रहा है, जिस प्रकार से लोग यहाँ पर लूट रहे हैं चीजों को, जो यहाँ की धरती को लूट रहे हैं, यहाँ के लोगों को लूट रहे हैं, आप लोग जानते ही होंगे बहुत ज्यादा यहाँ पर भ्रष्टाचार अभी फैला हुआ है। तो चलिए आगे देख लेंगे ये सब चीजों को। खनिज के उत्पादन की दृष्टि से, ठीक है, खनिज के उत्पादन की दृष्टि से, एक मिनट, हाँ, उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का स्थान देश में प्रथम है। अच्छा, कौन से खनिज की उत्पादन की दृष्टि से? तो ये देखिए आपका केसनाइट तथा कोयला, दोनों खनिज के उत्पादन की दृष्टि से झारखंड, झारखंड का स्थान देश में पहला है। राज्य के चतरा जिले में, राज्य के चतरा जिले में स्थित अशोका, आम्रपाली व मगध खनन क्षेत्र का संबंध किससे है? तो राज्य के चतरा जिले, एक तो चतरा जिला, उसके बाद अशोका, आम्रपाली, मगध खनन क्षेत्र का संबंध किससे है? तो ये आपके कोयला के खनन क्षेत्र से है, कोई कोल माइनिंग क्षेत्र से है। क्या क्या? अशोका, आम्रपाली तथा मगध, याद रखिएगा अशोका, आम्रपाली तथा मगध। आगे देखिए 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के में खनन क्षेत्र में सर्वाधिक रॉयल्टी के संग्रहण की दृष्टि से किस जिले का स्थान प्रथम है? झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में प, प, में खनन क्षेत्र में सर्वाधिक रॉयल्टी के संग्रहण की दृष्टि से किस जिले का स्थान प्रथम है? तो ये आपको याद रखना होगा धनबाद, ठीक है, धनबाद है आपका। आगे देख लेते हैं कि जो झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य में खनन क्षेत्र में सर्वाधिक रॉयल्टी के रॉयल्टी के संग्रहण की दृष्टि से किस जिले का स्थान अंतिम है? तो याद रखिएगा ये आपका है गढ़वा। कौन से जिले का? गढ़वा। ठीक है, आगे देखिए 2020-21 के अनुसार तसर रेशम के उत्पादन में उत्पादन की दृष्टि से झारखंड राज्य का देश में कितनवा स्थान रखता है? तो ये आपका पहला स्थान रखता है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार तसर रेशम के उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का देश में पहला स्थान है। झारखंड का देश में पहला स्थान है। अब देखिए कहता है देश के कुल तसर उत्पादन का लगभग कितना प्रतिशत झारखंड राज्य में उत्पादित किया जाता है? तो ये किया जाता है आपका 74%। अगर पूरे देश मिलाकर के 100% उत्पादन करता है तो मात्र अकेले झारखंड 74% तसर रेशम का उत्पादन करता है झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 21-20 के दौरान। ठीक है, इनमें से किस जिले में विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना की गई है? तो विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना करी गई है गोड्डा में। विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना करी गई है गोड्डा में, झारखंड राज्य के गोड्डा में। इनमें से किस कंपनी को विशेष आर्थिक क्षेत्र की स्थापना के लिए स्वीकृति प्रदान करी गई है? तो ये आपको ये अडानी पावर को, किसको? अडानी पावर को। झारखंड राज्य के गोड्डा में, झारखंड राज्य के गोड्डा में अडानी पावर को विशेष आर्थिक क्षेत्र, विशेष आर्थिक क्षेत्र की आ, क्या बोलते हैं, विशेष आर्थिक क्षेत्र, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, क्या होता है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन सेज की स्थापना के लिए स्वीकृति प्रदान करी गई है। और किस कंपनी को? तो अडानी पावर को। आगे देखिए झारखंड के गोड्डा में, झारखंड के गोड्डा में किस परियोजना के तहत स्पेशल इकोनॉमिक जोन सेज के निर्माण की स्वीकृति प्रदान की गई है? तो किस परियोजना के तहत ऐसा करा गया भाई? तो ये करा गया है विद्युत परियोजना के तहत, विद्युत परियोजना के तहत। झारखंड के गोड्डा में स्थापित की जा रही विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज के माध्यम से इनमें से किस देश को बिजली की आपूर्ति की जाएगी? तो ये करी जाएगी बांग्लादेश को। किसे? बांग्लादेश को। झारखंड राज्य के गोड्डा में स्थापित की जा रही विशेष आर्थिक क्षेत्र के माध्यम से गोड्डा को गोड्डा से बांग्लादेश में बिजली आपूर्ति करी जाएगी। तो ये गोड्डा में जो बिजली बनेगा वो गोड्डा में नहीं बल्कि बांग्लादेश जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्या कहा जा रहा है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा 2019 में जारी व्यापार सुगमता रिपोर्ट, व्यापार सुगमता रिपोर्ट ईज ऑफ बिजनेस, ये वाला जो रिपोर्ट है इसमें झारखंड का रैंक कितनावा है? तो झारखंड का रैंक पांचवा है। झारखंड का रैंक पांचवा है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में कुल ऊर्जा उत्पादन के लिए कुल स्थापित क्षमता का कोयला का योगदान कितना है? तो कोयला का योगदान है आपका ninety percent, ninety percent. Jharkhand economic survey 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के कुल ऊर्जा उत्पादन में नवीकरणीय ऊर्जा का योगदान कितना है? तो ये है आपका मात्र एक प्रतिशत, एक प्रतिशत, जिसे बढ़ाने की बहुत सख्त जरूरत है। 2020-21 के अनुसार उन्नीस, दो हज़ार नौ दस तथा उन्नीस बीस के बीच राज्य में विद्युत उपलब्धता विद्युत आवश्यकता की तुलना में सामान्यतः अधिक रहा, कम रहा, बराबर रहा या फिर कोई नहीं। तो आप इसे देख सकते हैं कि कम रहा है, कितना कम रहा है। ठीक है, झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 2009-10 से 2019-20 के बीच राज्य में विद्युत जितनी उपलब्ध कराई गई और जितना विद्युत चाहिए, ठीक है, डिमांड कितना है और सप्लाई कितना है, तो हमें डिमांड जितना है, ठीक है, डिमांड जितना है और सप्लाई, तो सप्लाई से डिमांड ज्यादा रहा, सप्लाई कम रहा, डिमांड ज्यादा रहा, तो ये कम रहा है, ठीक है। आगे देख लेते हैं। चलिए, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में ऊर्जा का सर्वाधिक उपभोग किस क्षेत्र में किया जाता है, किस क्षेत्र में किया जाता है, तो ये किया जाता है आपके घरेलू क्षेत्र में, डोमेस्टिक एरिया में, ठीक है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य में ऊर्जा का सबसे ज्यादा उपयोग, उपभोग जो है, खर्च जो है, ये किया जाता है, कंज्यूम किया जाता है घरेलू क्षेत्र में। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड JBVNL की इनमें से कौन सी पहल बिजली के क्षेत्र में शुरू किया गया है, तो ये किया गया है आपके सरल समीक्षा, सशक्त और सक्षम। याद रखिएगा JBVNL के द्वारा यहाँ पर बिजली जो पहल शुरू किया गया है बिजली के क्षेत्र में, तो वो सरल समीक्षा पहल है, सशक्त पहल है और सक्षम पहल है, ये तीनों है। आगे देखिए, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई 2020 तक का ये रिपोर्ट है। इसमें राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि नेशनल हाईवेज की कुल लंबाई कितनी है, तो ये कुल लंबाई है तैंतीस सौ सड़सठ किलोमीटर, तैंतीस सौ सड़सठ किलोमीटर। याद रखिएगा, केंद्र राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि नेशनल हाईवेज की कुल लंबाई झारखंड में 2020-21 इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार 2020 तक तैंतीस सौ सड़सठ किलोमीटर थी। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में राजकीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी भैया, राजकीय राजमार्ग यानी कि स्टेट हाईवेज की जो लंबाई है वो 2020 तक कितनी, तो ये आपका 1232 किलोमीटर, 1232 किलोमीटर। 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में सड़क घनत्व कितना है, तो याद रखिएगा झारखंड राज्य में सड़क घनत्व रोड डेंसिटी जो है ये कितना है, एक सौ उनसठ पॉइंट सात किलोमीटर, एक सौ उनसठ पॉइंट सात किलोमीटर। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार राज्य में, राज्य के इनमें से किस स्थान पर नए हवाई अड्डा के निर्माण हेतु समझौता ज्ञापन किया गया है, तो ये किया गया है आपके देवघर और धालभूमगढ़ दोनों में, देवघर तथा धालभूमगढ़ दोनों में। देवघर में हवाई अड्डा के निर्माण के लिए झारखंड सरकार, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण या जो एंड और किस संस्थान के बीच समझौता ज्ञापन किया गया है, तो ये किया गया है आपके DRDO के बीच, ठीक है। किसके? देवघर में हवाई अड्डा के निर्माण के लिए झारखंड सरकार, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है, और DRDO के बीच एक ए एम यू, एम ए पर साइन किया गया है, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा, एम ओ यू पर साइन किया गया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किया गया है। झारखंड राज्य में इनमें से किस स्थान पर उड़ान उड़े देश का आम नागरिक योजना, उड़ान योजना जो है उसका अगर पूछा जाए तो क्या कहता है, उड़ान उड़े डी से डी देश का आम नागरिक उड़ान योजना जो है इसके तहत हवाई अड्डा का निर्माण प्रस्तावित है। तो याद रखिएगा इसके तहत दुमका और बोकारो में उड़ान योजना के तहत दुमका और बोकारो दोनों जगह हवाई अड्डा का निर्माण प्रस्तावित है।
झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य में दूरसंचार घनत्व कितना है भाई? तो दूरसंचार घनत्व है आपका 58.92 प्रति 100 व्यक्तियों पर टेलीफोन व मोबाइल की संख्या, जो दूरसंचार टेलीकम्युनिकेशन डेंसिटी है वो कितना है भाई? तो ये है 100 व्यक्तियों पर लगभग 60। तो 100 व्यक्तियों में से लगभग 60 लोगों के पास कितना है? टेलीफोन व मोबाइल है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में निर्भरता अनुपात कितना रहा है? तो देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में निर्भरता अनुपात कितना रहा है? तो ये रहा है आपका, अ, 58.3, 58.3। अब आगे देखते हैं, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार इनमें से कौन सा कथन सही है? तो देखिए शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में निर्भरता अनुपात अधिक है। शहरी क्षेत्रों की तुलना में ग्रामीण क्षेत्रों में तो जो निर्भरता अनुपात है, डिपेंडेंसी रेशियो है, ठीक है, वो ग्रामीण क्षेत्रों में ज्यादा है शहरी क्षेत्रों के मुकाबले, ठीक है। तो ये बताया गया किसमें? इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 में। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य में 2018-19 में साक्षरता दर में लिंग समानता कितना था भाई? तो ये था आपका कितना? तो ये है आपका 0.82, 0.82। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के सभी स्तर के विद्यालयों को मिलाकर छात्र शिक्षक का अनुपात कितना है? तो ये है आपका 37.8 छात्र और शिक्षक का अनुपात है, ठीक है, 37.8, ठीक है। तो 37.8 लगभग 38 छात्रों पर, लगभग 38 छात्रों पर एक शिक्षक है, ठीक है, सब राज्य के सभी स्तर के विद्यालयों को मिलाकर, ठीक है। अब देखिए झारखंड राज्य के विद्यालयों में ड्रॉप आउट की दर को कम करने के लिए जीरो ड्रॉप आउट पंचायत की शुरुआत किस वर्ष की गई है? तो जीरो ड्रॉप आउट ये, इसकी शुरुआत करी गई 2016-17 में। झारखंड राज्य के विद्यालयों में ड्रॉप आउट, कम से कम ड्रॉप आउट हो, इसके रेट को कम करने के लिए जीरो ड्रॉप आउट पंचायत की शुरुआत करी गई 2016-17 में। कब करी गई? 2016-17 में। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के विभिन्न जिलों में कितने समर्थ विद्यालयों की स्थापना की गई है? तो ये किया गया है 20 समर्थ विश्वविद्यालयों की स्थापना करी गई है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं आगे, यहाँ लिखा है झारखंड के समर्थ विद्यालयों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? समर्थ विद्यालयों के स, कौन सा कथन सही है? राज्य में कुल 20 समर्थ विद्यालयों की स्थापना करी गई है, ठीक है। राज्य के 18 समर्थ विद्यालयों में नक्सल गतिविधियों से प्रभावित बच्चों व अनाथ बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाती है, बिल्कुल सही। राज्य के रांची व पश्चिमी सिंहभूम में स्थापित समर्थ विद्यालयों में मानव तस्करी के शिकार बच्चियों को कक्षा 8 तक की शिक्षा प्रदान की जाती है, बिल्कुल सही है।
झारखंड राज्य को शिक्षा क्षेत्र में मॉडल, शिक्षा क्षेत्र में मॉडल राज्य में परिवर्तित करने के उद्देश्य से नीति आयोग के द्वारा इनमें से किस परियोजना की शुरुआत करी गई है? तो ये करा गया है आपका साथी ई, ठीक है। कौन सी परियोजना की शुरुआत करी गई है? साथी ई परियोजना, ठीक है। अब देखिए, नीति आयोग के द्वारा झारखंड राज्य के प्रारंभ में प्रारंभ साथी ई परियोजना हेतु झारखंड सरकार के अतिरिक्त इनमें से किसके साथ समझौता किया गया है? तो ये किया गया है आपके बोस्टन कंसल्ट कंसल्टिंग ग्रुप के साथ। नीति आयोग के द्वारा झारखंड राज्य में जो प्रारंभ किया गया है साथी ई ई परियोजना, इसमें झारखंड सरकार के साथ साथ बोस्टन कंसल्टेंसी ग्रुप के साथ भी समझौता किया गया है। झारखंड राज्य में ज्ञान सेतु को किस कक्षा के हेतु लागू किया गया है? तो झारखंड राज्य में ज्ञान सेतु को कक्षा एक से नौ तक के लिए लागू किया गया है। झारखंड राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं के छात्र व छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए इनमें से किस जनजातीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन किया जा रहा है? झारखंड राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं के छात्र छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए इनमें से किस जनजातीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन किया जा रहा है? तो ये ये आप देख सकते हैं कि संथाली, मुंडारी, कुड़ुख, हो तथा खड़िया, ठीक है। तो झारखंड में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं की छात्र छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए इनमें से किस जनजातीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन किया जा रहा है? तो ये है आपके संथाली, मुंडारी, कुड़ुख, हो तथा खड़िया। तो ये इन भाषाओं में किया जा रहा है। अब आगे देख लेते हैं झारखंड राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं के छात्र छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए इनमें से किस क्षेत्रीय भाषा में पुस्तकों को को प्रकाशन किया जा रहा है? तो झारखंड राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं के छात्र छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए किस क्षेत्रीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है आपके आ, किस भाषा में? तो ये आ, आपके उड़िया व बंगाली में। किसमें? उड़िया व बंगाली में। झारखंड राज्य में जनजातीय व क्षेत्रीय भाषाओं के छात्र छात्राओं की पढ़ाई को आसान करने के लिए इनमें से किस क्षेत्रीय भाषा में पुस्तकों का प्रकाशन किया जा रहा है? तो उड़िया व बंगाली में। ठीक ठीक है। अब आगे देखिए, झारखंड के झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार वर्ष 2017-18 में स्वच्छ विद्यालय प्रतियोगिता के तहत देश के सभी राज्यों के बीच झारखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है आपका तीसरा स्थान, ठीक है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार 2017-18 में स्वच्छ विद्यालय प्रतियोगिता के तहत देश के सभी राज्यों के बीच झारखंड को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। 2020-21 के अनुसार वर्ष 2017-18 में स्वच्छ विद्यालय प्रतियोगिता के तहत पूर्वी व उत्तर पूर्वी राज्यों में झारखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये हुआ है आपका पहला स्थान प्राप्त, ठीक है।
झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार जननी सुरक्षा योजना के तहत संस्थागत प्रसव के मामले में झारखंड राज्य का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो ये आपका है गढ़वा जिला, ठीक है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार जननी सुरक्षा योजना के तहत संस्थागत प्रसव के मामले में झारखंड राज्य का गढ़वा जिला पहले स्थान पर है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार जननी सुरक्षा योजना के तहत संस्थागत प्रसव के मामले में झारखंड राज्य का कौन सा जिला निचले यानी कि 24 जिला में से 24वें स्थान पर कौन सा जिला रहा है? तो ये आपका रहा है रामगढ़। कौन सा? रामगढ़। अच्छा, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार राज्य के शहरी क्षेत्रों में कुल आबादी के कितने प्रतिशत को स्वास्थ्य बीमा की सुविधा उपलब्ध है? तो ये है आपके दो पॉइंट दो प्रतिशत लोगों को। याद रखिएगा, इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार राज्य के शहरी क्षेत्र में कुल आबादी के 2.2 प्रतिशत लोगों को स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध है, ठीक है। आगे देखते हैं कि जो यहाँ पर दिया गया है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण यानी कि इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में पाइप के द्वारा जल आपूर्ति के मामले में राज्य के किस जिले का स्थान पहला है? तो ये है आपका रांची। पानी की जल पाइप के द्वारा जल आपूर्ति के मामले में राज्य का रांची पहले स्थान पर है। अब देखिए 2020-21 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में पाइप के द्वारा जल आपूर्ति के मामले में किस जिले का स्थान अंतिम है? तो ये है आपका पाकुड़, ठीक है। तो याद रखिएगा 2020-21 इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में पाइपों के द्वारा जल आपूर्ति के मामले में पाकुड़ का स्थान अंतिम है। अब देखिए 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य को किस वर्ष खुले में शौच से मुक्त घोषित किया गया है? तो ये किया गया है आपके 2018 से 19 में, 2018 से 19 में। झारखंड राज्य के नैना आजीविका समूह का संबंध किस जिले से है? झारखंड राज्य के, झारखंड राज्य के नैना आजीविका समूह का संबंध आपके रामगढ़ जिले से है, रामगढ़ जिले से है। अब देखिए राज्य के नैना आजीविका समूह की लोकप्रियता है किस लिए? तो राज्य के नैना नैना आजीविका समूह की लोकप्रियता है घरों की दीवारों पर स्वच्छता संबंधी संदेश के साथ चित्रकारी हेतु। याद रखिएगा नैना आजीविका समूह की लोकप्रियता क्यों है? तो घरों की दीवारों पर स्वच्छता से संबंधी संदेशों तथा चित्रकारी के लिए, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार स्वामी विवेकानंद निःशक्त स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के तहत, ठीक है, योजना के तहत कितने रुपए की प्रोत्साहन राशि लाभार्थियों को प्रदान की जाती है? तो ये किया जाता है एक हजार रुपये की, एक हजार रुपये की आ, आ, क्या बोलते हैं, प्रोत्साहन राशि लाभार्थियों को प्रदान करी जाती है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार मुख्यमंत्री राज्य वृद्धावस्था वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को, ठीक है, लाभार्थियों को एक हजार रुपये की राशि प्रदान की जाती है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार मुख्यमंत्री राज्य वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत, पेंशन योजना के तहत राज्य के लाभार्थियों को कितने रुपए की पेंशन प्रदान की जाती है? तो आपको ये याद रखना है, ठीक है, आपको ये याद रखना है कि जो लाभार्थियों को लाभार्थियों को जो पेंशन दिया जाता है, ठीक है, तो एक हजार रुपये का दिया जाता है। कौन से? तो वृद्धावस्था पेंशन। अब आगे देख लेते हैं। अब देखिए झारखंड इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार आदिम जनजाति समूहों के लिए, आदिम जनजाति समूहों के लिए मुख्यमंत्री राज्य पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को लाभार्थियों को एक हजार रुपये की राशि प्रदान करी जाती है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार आदिम जनजाति समूहों के आदिम जनजाति समूहों के लिए मुख्यमंत्री राज्य पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को एक हजार रुपये की राशि प्रदान करी जाती है। दो हजार बीस इक्कीस के दौरान अनुसार मुख्यमंत्री राज्य विधवा पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को विधवा पेंशन योजना के तहत लाभार्थियों को एक हजार रुपये की राशि प्रदान करी जाती है। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? देखिए, राज्य के अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब की आबादी वाले जिलों में अनुसूचित जाति की आबादी का संकेंद्रण कम है, बिल्कुल सही है, ठीक है। राज्य की एसटी आबादी वाले जिलों में एससी जाति की आबादी का संकेंद्रण कम है, बिल्कुल सही। बिहार की सीमा से संलग्न जिलों में, आप जानते हैं बिहार की सीमा से झारखंड राज्य के 10 जिले संलग्न हैं, गढ़वा से लेकर के साहिबगंज तक 10 जिले हैं, ठीक है। तो ये इतने जो 10 जिले जो संलग्न है बिहार के साथ, इनमें अनुसूचित जाति की आबादी का संकेंद्रण, अनुसूचित जाति की आबादी का संकेंद्रण सर्वाधिक है, बिल्कुल सही है। अब आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य की कुल जनजातीय आबादी में आदिम जनजाति की जाति की भागीदारी जो है ये है आपका 3.4 प्रतिशत, 3.4 प्रतिशत है। अब आगे देख लेते हैं, झारखंड राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या वाला आदिम जनजाति समूह कौन सा है? तो झारखंड राज्य में सर्वाधिक जनजाति वाला आदिम जनजाति समूह माल पहाड़िया है। झारखंड राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या वाला आदिम जनजाति समूह माल पहाड़िया है, याद रखिएगा माल पहाड़िया। अब देखिए झारखंड राज्य के किन जिलों में पहाड़िया स्वास्थ्य योजना के तहत 18 पहाड़िया स्वास्थ्य उपकेंद्रों का संचालन किया जा रहा है? झारखंड राज्य के किन जिलों में पहाड़िया स्वास्थ्य योजना के तहत 18 पहाड़िया स्वास्थ्य उपकेंद्रों का संचालन किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है पाकुड़ में, साहेबगंज में, दुमका में, गोड्डा में, यानी कि संथाल परगना के 4 जिले पाकुड़, साहेबगंज, दुमका, गोड्डा, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है कि झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार बिरसा आवास योजना के तहत राज्य के आदिम जनजाति परिवारों को आवासीय सुविधा के लिए कितना प्रतिशत अनुदान दिया जाता है? कितना प्रतिशत अनुदान दिया जाता है? तो 100% अनुदान दिया जाता है। देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में वृहद खानों की संख्या संख्या सर्वाधिक है? तो ये है आपका धनबाद, ठीक है, ये है आपका धनबाद। इक्कीस बीस बीस इक्कीस के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में लघु खानों की संख्या सर्वाधिक है? तो ये है आपका साहिबगंज। याद रखिएगा कि बृहद खानों की संख्या सर्वाधिक है धनबाद में और लघु खानों की सर्वाधिक संख्या कहां पर है? तो साहिबगंज में है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 इक्कीस के अनुसार कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स 2019 में देश के 17 गैर हिमालयी राज्यों में झारखंड का स्थान कितनावा रहा है? तो ये स्थान रहा है आपका अंतिम। देखिए इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार composite water management index, composite water management index 2019 के अनुसार देश के 17 गैर हिमालयी राज्यों में झारखंड का स्थान रहा है अंतिम। झारखंड राज्य में कितने प्रतिशत लोग बोलचाल हेतु घरों में स्थानीय भाषा का प्रयोग करते हैं? तो ये है आपका 96% लोग। तो हम लोग अभी क्या देखें, झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21। अब हम देखेंगे झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, ठीक है, 21-22 को देखेंगे। तो देखिए हम लोग आज केवल इकोनॉमिक सर्वे ही देखते हैं, ठीक है, बजट कल हम लोग देख लेंगे और 3 दिन लगेगा इकोनॉमिक सर्वे में, परेशान नहीं होना है, ठीक है। झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 में कुल कितने अध्याय हैं? तो ये 17 अध्याय हैं। हमने देखा था 20-21 में भी सत्रह अध्याय था और 21-22 में भी 17 चैप्टर्स हैं। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में झारखंड राज्य का आर्थिक समृद्धि दर कितना अनुमानित है? तो ये याद रखिएगा आर्थिक समृद्धि दर जो अनुमानित है माइनस फोर पॉइंट सेवन प्रतिशत। आर्थिक समृद्धि इकोनॉमिक ग्रोथ 2020-21 में झारखंड राज्य का आर्थिक समृद्धि दर माइनस फोर पॉइंट सेवन प्रतिशत अनुमानित है। अब देखिए 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य का, अब हम देखेंगे इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, तो आपको अंडरस्टूड होना चाहिए 21-22 का ही डेटा हो रहा है। तो इसके अनुसार झारखंड राज्य का सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी कि जीएसडीपी देश के कुल सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? तो ये है आपका कितना प्रतिशत, एक पॉइंट छह आठ प्रतिशत, एक पॉइंट छह आठ प्रतिशत। याद रखिएगा कुल देश के जीडीपी का झारखंड का जो जीएसडीपी का योगदान कितना है जीडीपी में, तो एक पॉइंट छह आठ प्रतिशत। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2021-22 में, वित्तीय वर्ष 2021-22 में झारखंड राज्य का प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है? तो कितना अनुमानित है, पचहत्तर हजार पांच सौ सतासी रुपए। पचहत्तर हजार पाँच सौ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, पचहत्तर हजार नहीं, पचासी हजार, ठीक है, पचासी हजार चार सौ पचासी रुपये, पचासी हजार चार सौ पचासी रुपये, ठीक है, पचासी हजार चार सौ पचासी। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार 21-22 में झारखंड राज्य का प्रति व्यक्ति आय पचासी हजार चार सौ पचासी रुपये अनुमानित है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य के, राज्य में प्राथमिक क्षेत्र के समृद्धि दर अनुमानित है। हमने पहले भी इसके बारे में इकोनॉमिक सर्वे में बात किया इक्कीस बीस इक्कीस में। अभी इक्कीस बाईस में प्राइमरी सेक्टर का इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो कितना अनुमानित है, तो 10.2 प्रतिशत, ठीक है, ठीक ठाक है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 में वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर 20-21 में राज्य में सेकेंडरी सेक्टर की समृद्धि दर कितना अनुमानित है? तो ये है आपका माइनस दस प्रतिशत। तो इंडस्ट्री से रिलेटेड थोड़ा निगेटिव में चला गया, ठीक है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य में द्वितीय क्षेत्र की समृद्धि दर कितनी अनुमानित है? तो ये आपका है माइनस सेवन प्रतिशत, माइनस सेवन प्रतिशत। तो देखिए 2020-21 में राज्य का झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य के जीएस जीएसवीए मतलब सकल राज्य मूल्य वृद्धि, ठीक है, सकल राज्य ग्रॉस स्टेट वैल्यू क्या बोलते हैं, वृद्धि, ठीक है। तो ये क्या है इसका देख लीजिएगा जीएसवीए, इसमें तृतीय क्षेत्र का योगदान कितना रहा है, ठीक है। तो तृतीय क्षेत्र या मैंने बताया था आपको टर्शियरी सेक्टर के बारे में, इसका योगदान रहा है आपका तैंतालीस पॉइंट सेवन प्रतिशत, तैंतालीस पॉइंट सेवन प्रतिशत। नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत आबादी गरीब है? तो ये आपका है छियालीस पॉइंट एक छह, लगभग फिफ्टी परसेंट आबादी गरीब है, छियालीस पॉइंट एक छह। अब देखिए नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के ग्रामीण क्षेत्र की कुल आबादी का कितना प्रतिशत आबादी गरीब है? तो ये आपका पचास पॉइंट तीन परसेंट, तो ये लगभग इक्यावन परसेंट आबादी ग्रामीण आबादी झारखंड में गरीब है। नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के शहरी क्षेत्र की कुल आबादी का कितना प्रतिशत आबादी गरीब है? तो शहरी क्षेत्र में कितना प्रतिशत आबादी गरीब है? तो याद रखिएगा बहुत कम है, पंद्रह पॉइंट दो छह प्रतिशत। वहीं पर लगभग इक्यावन परसेंट है ग्रामीण क्षेत्र की आबादी गरीब। इसके द्वारा नीति आयोग के द्वारा राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में ग्रामीण गरीबी सर्वाधिक है? तो ये आपका है पश्चिमी सिंहभूम में। कहां पर? पश्चिमी सिंहभूम में ग्रामीण आबादी जो है सर्वाधिक गरीब है, ठीक है, याद रख लीजिएगा इस बात को। अब आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है कि नीति आयोग के जो राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में ग्रामीणी गरीब न्यूनतम है? तो ग्रामीणी गरीब जो है न्यूनतम आपके रामगढ़ में है। और सबसे ज्यादा कहाँ है भाई? तो सबसे ज्यादा हमने अभी देखा थोड़ी देर पहले पश्चिमी सिंहभूम। अब देखिए नीति आयोग के द्वारा हाल ही में जारी राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में सर्वाधिक शहरी गरीबी है? तो देखिए शहरी गरीबी सर्वाधिक है तो ये आपका कौन सा जिला है? पाकुड़ में। कौन सा? पाकुड़ जिले में। नीति आयोग के द्वारा बहुआयामी निर्धनता सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के किस जिले में शहरी गरीबी न्यूनतम है? तो ये आपका है पलामू, ठीक है। तो पाकुड़ में सबसे ज्यादा शहरी गरीबी है और पलामू में सबसे कम। अब देखिए कहा जा रहा है इक्कीस बाईस के अनुसार वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस में मनरेगा के तहत राज्य के कुल कितने मानव दिवस कार्य का सृजन हुआ है? तो ये हुआ है ग्यारह सौ लाख कार्य दिवस का सृजन मनरेगा के तहत। अब देखिए इक्कीस बाईस के अनुसार राज्य में मनरेगा के तहत रजिस्टर्ड कुल मजदूरों में महिलाओं का कितना प्रतिशत है? तो महिलाओं का प्रतिशत है आपका चौवालीस प्रतिशत, ठीक है, चौवालीस प्रतिशत महिलाएं फीमेल और 56% है आपका मेल। किसमें? मनरेगा के तहत रजिस्टर्ड कुल मजदूरों के परसेंटेज में महिलाओं और पुरुषों का परसेंटेज, ठीक है। अब आगे देखिए क्या कहा जा रहा है कि झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार राज्य में मनरेगा के तहत पंजीकृत कुल मजदूरों में अनुसूचित जनजातियों का परसेंट कितना है? तो ये है आपका 32%। कितना है? 32% कुल मजदूरों में अनुसूचित जनजातियों का, ठीक है। यहां पर पूछा जा रहा है कि एसटी का कितना परसेंट है, तो 32% है। अच्छा, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के दौरान वित्तीय वर्ष 21-22 के अनुसार दौरान किस जिले में मनरेगा के तहत सृजित कुल मानव दिवस कार्य में आ, महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक रही है? तो ये रहा है आपका कोडरमा में। कहां पर? कोडरमा में। अब देखिए कहा जा रहा है इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार इनमें से किस ग्राम पंचायत को नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आपका कहां पर? गिरिडीह का कपिलो, और ये 19-20 में भी हमने देखा था, ठीक है, गिरिडीह के कपिलो को। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के 21-22 के अनुसार किस ग्राम पंचायत को ग्राम पंचायत विकास योजना अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आपका किसको? साहेबगंज का खुटहरी को, साहेबगंज के खुटहरी को। अच्छा, यहां से याद रखिएगा ये है आपका इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 वाला रिपोर्ट, और इसमें किस ग्राम पंचायत को ग्राम पंचायत विकास योजना अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका किया गया है साहेबगंज के खुटहरी को, ठीक है, साहेबगंज के खुटहरी को। अब देखिए कहा जा रहा है इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार इनमें से किस ग्राम पंचायत को बाल मित्र ग्राम पंचायत अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आपके बोकारो के बुंडू को, बोकारो के बुंडू को बाल मित्र ग्राम योजना से सम्मानित किया गया है, ठीक है, बोकारो के बुंडू को। अब आगे देख लेते हैं, कहा जा रहा है कि झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत झारखंड के लाभार्थियों में महिलाओं का प्रतिशत कितना है? तो महिलाओं का प्रतिशत है 28%। महिलाओं का प्रतिशत है 28% किसमें? केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत झारखंड के लाभार्थियों में महिलाओं का परसेंटेज है आपका 28%। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत झारखंड के लाभार्थियों में अनुसूचित जनजातियों एसटीज एसटीज का प्रतिशत कितना है? तो ये आपको 3.4% है। कितना? 3.4%। अब कहा जा रहा है निम्नलिखित पर विचार कीजिए। क्या विचार करना है भाई? तो देखिए कहा जा रहा है, यहां लिखा हुआ है मेदिनी नगर, मेदिनी नगर, रांची, हुसैनाबाद और झुमरी तिलैया। यहाँ देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड में संचालित झारखंड में संचालित शहरी शहरी जल आपूर्ति सुधार परियोजना में इनमें से कौन सा शहर शामिल है? तो देखिए यहाँ पर चारों शहर शामिल है। कौन कौन? मेदिनीनगर, रांची, हुसैनाबाद, झुमरी तलैया। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड में संचालित शहरी जल आपूर्ति सुधार योजना में परियोजना में ये चारों शहर शामिल है। हुसैनाबाद, झुमरी तलैया, मेदिनीनगर, रांची। हुसैनाबाद, झुमरी तलैया, मेदिनीनगर, रांची। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य में शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल कितना है? तो ये आपका सोलह प्रतिशत है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड में प्रतिभूमि का प्रतिशत कितना है? तो प्रतिभूमि का प्रतिशत है आपका 18 प्रतिशत। प्रतिभूमि का प्रतिशत है 18 प्रतिशत। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में राज्य में धान का उत्पादन, कुल उत्पादन कितना रहा? तो इक्यावन सौ सोलह हजार टन धान का कुल उत्पादन रहा। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2018-19 में राज्य में सस्य सघनता कितनी रही, क्रॉपिंग इंटेंसिटी, क्रॉपिंग डेंसिटी कितनी रही? तो ये रहा आपका 112 प्रतिशत, जो कि पहले 126 प्रतिशत हमने अभी देखा था थोड़ी देर पहले 19-20 में, ठीक है। तो देखिए अब कहते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ कृषि ऋण माफी योजना के अंतर्गत मानक फसल ऋण की अधिकतम कितनी राशि माफ की की जाएगी? तो ये अधिकतम राशि माफ की जाएगी आपका पचास हजार रुपये। ये इकोनॉमिक सर्वे बीस इक्कीस में भी हमने देखा था। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे दो हज़ार इक्कीस इक्कीस बाईस के अनुसार झारखंड राज्य के कुल सिंचाई स्रोतों में कुआं का प्रतिशत कितना है? तो कुआं का प्रतिशत है बयालीस प्रतिशत। और आप जानते हैं झारखंड में कुओं से ही सबसे ज्यादा सिंचाई करी जाती है, ठीक है। अब आगे देखिए कहा जा रहा है कि झारखंड राज्य में कुल सिंचाई स्रोतों में तालाबों या फिर जलाशयों का प्रतिशत कितना है, ठीक है, झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार तो ये है आपका उनतीस प्रतिशत। तो हमने क्या देखा, कुआं से बयालीस प्रतिशत, तालाबों या फिर जलाशयों से कितना, तो तालाबों या जलाशयों से उनतीस उनतीस प्रतिशत, तो सबसे ज्यादा कुओं से सिंचाई करी जाती है। उसके बाद झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार, उसके बाद तालाब से उनतीस परसेंट। अब देखिए कुल सिंचाई स्रोतों में नहरों का प्रतिशत कितना है, तो नहरों का प्रतिशत है आपका अट्ठाईस प्रतिशत। तो क्या हो गया, कुओं से बयालीस प्रतिशत, तालाबों या जलाशयों से उनतीस प्रतिशत और नहरों से अट्ठाईस प्रतिशत, ठीक है, याद रखिएगा कुओं से। ये है आपका इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार कुआं से बयालीस प्रतिशत, नहरों से अट्ठाईस प्रतिशत तथा तालाबों से उनतीस प्रतिशत। अब देखिए इक्कीस बाईस के अनुसार ई नैम, ई नैम के तहत, ई नैम के तहत आपका व्यापार एवं डिजिटल, व्यापार एवं डिजिटल पेमेंट में झारखंड के किस कृषि मंडी को भारत के सातवें सर्वश्रेष्ठ कृषि मंडी का स्थान मिला है?
किस कृषि मंडी को मिला है? तो हजारीबाग को। देखिए ई नैम के तहत व्यापार एवं डिजिटल पेमेंट में झारखंड के हजारीबाग कृषि मंडी को भारत के सातवें सर्वश्रेष्ठ किस कृषि मंडी का स्थान मिला है, सातवें सर्वश्रेष्ठ कृषि मंडी का स्थान मिला है। अब आगे देख लेते हैं कि जो इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार देश के कुल कोयला भंडार का लगभग कितना प्रतिशत भाग झारखंड राज्य में भंडारित है। देश के कुल कोयला भंडार का लगभग 27% झारखंड राज्य में भंडारित है, ठीक है, याद रखिएगा क्या 27%। अब देखिए 2021-22 के अनुसार देश के कुल लौह अयस्क भंडार का, कुल लौह अयस्क भंडार का कितना प्रतिशत भाग झारखंड राज्य में भंडारित है। देखिए कितना प्रतिशत भाग झारखंड राज्य में, तो 26% राज्य भाग झारखंड राज्य में भंडारित है। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, एक झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 21-22 के अनुसार देश के कुल तांबा अयस्क भंडार का लगभग कितना प्रतिशत भाग झारखंड राज्य में भंडारित है। कितना प्रतिशत भाग झारखंड राज्य में भंडारित है, तो ये है आपका क्या बोलते हैं 18%। आर्थिक सर्वेक्षण इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार देश के कुल तांबा अयस्क भंडार, तांबा अयस्क भंडार का लगभग 18% भाग झारखंड में भंडारित है। अब देखिए कहा जा रहा है झारखंड राज्य में इनमें से किस खनिज का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है, तो झारखंड राज्य में लौह अयस्क का यहाँ पर अगर देखा जाए कोयला, अभ्रक, तांबा, इन सभी में सबसे ज्यादा लौह अयस्क का उत्पादन ज्यादा किया जाता है। और ये जो कोल्हान परमंडल वाला क्षेत्र है, ठीक है, जहाँ धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं और उसमें लौह अयस्क का श्रृंखला भी कहा जाता है, ठीक है, तो ये लौह अयस्क का ये है, ठीक है। आगे देखिए 21-22 के अनुसार झारखंड राज्य में इनमें से किस खनिज का उत्पादन की लाख टन की दृष्टि में दूसरा स्थान है, तो याद रखिएगा ये है आपका कोयला। लौह अयस्क के बाद कोयला का उत्पादन सर्वाधिक किया जाता है, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं कि जो ये कहा जा रहा है कि इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार वित्तीय वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में खनिजों से रॉयल्टी जो मिलता है उसकी दृष्टि में किस जिले का स्थान प्रथम है, तो किस जिले का स्थान प्रथम है, तो ये आपका पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 21-22 के अनुसार 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में खनिजों से रॉयल्टी संग्रहण की दृष्टि से किस जिले का स्थान दूसरा रहा है, तो ये रहा है आपका धनबाद। पहला पश्चिमी सिंहभूम, दूसरा धनबाद। अब कहा जा रहा है सितंबर 2021 में राज्य में कुल विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है। सितंबर आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार सितंबर 2021 में राज्य में कुल विद्युत उत्पादन क्षमता कितना है, तो कुल विद्युत उत्पादन क्षमता 2643 मेगावाट, 2643 मेगावाट, ठीक है। इकोनॉमिक सर्वे, इकोनॉमिक सर्वे यहाँ पर दिया हुआ है कि 21-22 इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार झारखंड राज्य की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता में सर्वाधिक योगदान इनमें से किस क्षेत्र का है, तो किस क्षेत्र का है भाई, तो ये है आपका केंद्र सरकार। याद रखिएगा कि जो आपका इकोनॉमिक सर्वे 21-22 के अनुसार झारखंड राज्य की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता में सर्वाधिक योगदान इनमें से किस क्षेत्र का है? क्या सेंट्रल मोड का है, सेंट्रल क्षेत्र का, राज्य सरकार का, केंद्र सरकार का, या फिर पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड का? तो याद रखिएगा केंद्र सरकार का सर्वाधिक योगदान है। देखिए कहा जा रहा है इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता में केंद्र सरकार की हिस्सेदारी कितनी वही लगभग? तो ये है आपका कितना लगभग, तो चौवन प्रतिशत। तो चौवन प्रतिशत केंद्र सरकार का ही क्या है यहाँ पर कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा गया है इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता में निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी कितनी है लगभग? तो निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी जो है ये आपका 25 प्रतिशत है। याद रखिएगा 25 प्रतिशत निजी क्षेत्र की, चौवन प्रतिशत केंद्र सरकार की ओर से, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए कि इक्कीस बाईस इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार सितंबर 2021 में राज्य में नवीकरणीय ऊर्जा की कुल स्थापित क्षमता है लगभग कितनी? तो ये आपको, ये आपका कितना है? तो 93 मेगावाट। कितना? 93 मेगावाट नवीकरणीय ऊर्जा जैसे कि सोलर ऊर्जा वगैरह से, ठीक है, तो नवी तिरानवे मेगावाट। अब देखिए 21-22 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ अल्ट्रा पा, मेगा पावर प्रोजेक्ट में झारखंड राज्य की प्रथम परियोजना इनमें से कौन सी है? तो प्रथम परियोजना तिलैया डैम जो है कोडरमा वाला, वो वाला है, ठीक है, प्रथम परियोजना। अब देखिए क्या है कि जो झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा प्रारंभ अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट में झारखंड राज्य की दूसरी परियोजना इनमें से कौन सी है? तो दूसरी परियोजना जो है वो आपका आ, कौन सा? हुसैनाबाद देवघर है। हुसैनाबाद देवघर, पहला तिलैया कोडरमा, दूसरा हुसैनाबाद देव, देवघर। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार 1 अक्टूबर 2021 को झारखंड राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल संख्या, कुल लंबाई कितनी है? तो कुल लंबाई कितना भाई? तो ये आपका है आपका 3290 किलोमीटर, 3290 किलोमीटर, ठीक है, 3290 किलोमीटर। अब आगे देख लेते हैं इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार दो एक अक्टूबर 2021 को झारखंड राज्य में राजकीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी? तो राजकीय राजमार्गों की लंबाई 1232 किलोमीटर, 1232 किलोमीटर। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार 1 अक्टूबर 2021 तक झारखंड राज्य में राजकीय राजमार्गों की लंबाई बत्तीस, बारह सौ बत्तीस किलोमीटर। अब देखिए झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार, 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य का सड़क घनत्व प्रति 1000 वर्ग किलोमीटर सड़क लंबाई पर झारखंड राज्य का सड़क कितना है? तो एक सौ बासठ पॉइंट कितना भाई? तो ये आपका कितना है? एक सौ बासठ पॉइंट छह सात किलोमीटर, एक सौ बासठ पॉइंट छह सात किलोमीटर। झारखंड, झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य में सर्वाधिक सड़क घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो ये आपका है देवघर। कौन सा? देवघर है। आगे देख लेते हैं हम।
कहा जा रहा है कि एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ठीक है। झारखंड इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड में कुल प्रजनन दर, ठीक है, कितना है? तो कुल प्रजनन दर कितना है? तो ये आपका है आ, कितना प्रतिशत? कुल प्रजनन दर है आपका 2.3 प्रतिशत, दो पॉइंट तीन प्रतिशत। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 के अनुसार झारखंड राज्य में शिशु मृत्यु दर कितना है? शिशु मृत्यु दर कितना है? तो N F H S five के आधार पर यह कहा जा रहा है। तो शिशु मृत्यु दर कितना है भाई? तो ये आपका है सैंतीस पॉइंट नाइन प्रतिशत, सैंतीस पॉइंट नाइन प्रतिशत। तो हम लोग आज यहीं रहने देते हैं, केवल इकोनॉमिक्स सर्वे देखते हैं, कल देखेंगे बजट, और उसके बाद जो भी इकोनॉमिक्स में बचेगा वो एक दिन में हम लोग कवर कर लेंगे। तो तीन दिन इकोनॉमिक्स में लग जाएगा और एक, एक क्लास लगेगा आपका पॉलिटी का, ठीक है, एक क्लास पॉलिटी यानी कि झारखंड का पॉलिटी, और उसके बाद हमारा ये हो जाएगा आर्ट एंड कल्चर कर लेंगे, और उसके बाद जो है आर्ट एंड कल्चर एक लंबा सेक्शन है, मिसलिनियस कर लेंगे विविध, और फिर जो सेट यहाँ पर दिए गए हैं लगभग पंचानवे सेट है, तो सारे के सारे सेट को लगभग हम लोग जल्दी कवर कर लेंगे। तो ये जो पंचानवे सेट है इसे हम लोग दस दिनों में कवर कर लेंगे, इसे परेशान आप नहीं होइएगा। अभी जो सात दिन है, ठीक है, अभी जो हमारे पास सात दिन है, तो इसमें हम लोग जो भी हमारे पास टॉपिक्स बचे हैं, आर्ट एंड कल्चर है चाहे मिसलिनियस है, तो ज़्यादातर कोशिश करेंगे इसमें हो जाए, और दस सेट जो है ये पंचानवे सेट उधर दस दिन में हो जाए, तो तीस दिनों में लगभग इसी महीने में हम लोग जुलाई में ये पूरा कवर करना है, ठीक है, पूरे बुक को कवर करना है, साथ ही साथ कंप्यूटर को भी कवर करना है। तो ये कंप्यूटर हो गया आपका, झारखंड जीके हो गया, मैथ्स रीजनिंग के लिए आपको अपने से प्रैक्टिस करनी है, और साथ ही साथ यहाँ पर मैथ्स के प्रैक्टिस भी करवाए जाएंगे, जल्दी ही शुरू हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चंस का आ, सेशन जल्दी शुरू हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद रीजनिंग का चैप्टर वाइज हम लोग करेंगे, लेकिन JSSC CGL को भी, JSSC CGL के लिए भी वो लाभदायक होगा। हमारे पास वैसे टीचर्स आ रहे हैं जो कि रीजनिंग के लिए, मैथ्स के लिए काम करेंगे आप लोगों के लिए, और जीके जीएस पर हम काम करेंगे ही, चाहे किसी भी एग्जाम को लेकर के हो। लेकिन अगर आप अभी JSSC CGL की तैयारी कर रहे हैं तो इस, इस रिवीजन प्लान से जरूर जुड़िएगा, क्योंकि बहुत से बच्चे इसमें जुड़ करके अपना पढ़ाई टूट करके लगातार एक कैलकुलेटेड तरीके से कर रहे हैं, और हमें आशा है कि उन बच्चों का रिजल्ट इस बार होगा। तो इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको क्या करना है, मैसेज करना है और आपको जवाब मिल जाएगा। ये गुरु दक्षिणा है, आप गुरु दक्षिणा देख लेंगे और उसके बाद ज़्यादा वहाँ पर क्या है मैसेज वगैरह नहीं करना है, आपको केवल क्या करना है, गुरु दक्षिणा पे करके उतनी राशि को पे करके आपको स्क्रीनशॉट दे देना है, आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।